लिमिट ऑर्डर डालना है, मार्केट ऑर्डर डालना है, सब कुछ यहाँ से हो जाएगा। ऐड टू बास्केट करके बास्केट बना सकते हो और इकट्ठा एग्जीक्यूट ऑर्डर का बटन दबा के ऑर्डर इकट्ठा एग्जीक्यूट भी कर सकते हो। यहाँ पे दिखाता हूँ, राइट क्लिक करके सीधा ऑप्शन चेन आप ओपन कर सकते हो। पांच ऐसे स्पॉट्स बताता हूँ जहां से आप बाय और सेल का ऑर्डर डायरेक्टली CHART से प्लेस कर पाओगे। पांच स्पॉट्स देखने को मिलेंगे। नंबर वन स्पॉट आपको देखना है एफ एंड ओ में कौन से स्टॉक्स आते हैं वो दिख जाएगा, बैंक निफ्टी में कौन से स्टॉक्स आते हैं वो दिख जाएगा, फिन निफ्टी में कौन से हैं वो दिख जाएगा, मिड कैप में कौन से हैं वो दिख जाएगा। Hello everyone, trade with Sanchit की एक नई वीडियो में आप सब भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। तो देखो, जब भी आप TRADING का सोचते हो तो आपको कुछ फीचर्स TRADING के लिए चाहिए होते हैं, जैसे कि अगर आपको आपका TRADING प्लेटफॉर्म चार्ट्स पे मल्टीपल चार्ट्स को ऑप्शन दे दे, साथ ही साथ चार्ट्स पे डायरेक्टली ऑप्शन चेन देखने का ऑप्शन दे दे, मल्टीपल चार्ट्स का ऑप्शन दे दे कि आप एक स्क्रीन में चार पांच चार्ट्स लगा के ट्रेड कर पाओ, और साथ ही साथ CHART पे ऑर्डर प्लेस करने से लेके drag and drop, stop loss को करना, टारगेट सेट करना, सब कुछ CHART पे ही करने का ऑप्शन दे दे, तो उससे बढ़िया क्या हो सकता है आपके लिए। तो मैं आज आपको एक ऐसे ही प्लेटफॉर्म से इंट्रोड्यूस करने वाला हूं जिसका नाम है dhan, और ये ऑप्शन ट्रेडर्स का और स्टॉक मार्केट में नॉर्मल TRADING मतलब स्टॉक्स में TRADING करने वालों का, फ्यूचर में TRADING करने वालों का बेस्ट TRADING प्लेटफॉर्म बनता जा रहा है और बेस्ट चॉइस बनती जा रही है TRADING के लिए। वो क्यों बनती जा रही है, आज आपको dhan के प्लेटफॉर्म पर लेके जाके दिखाता हूँ। तो dhan के प्लेटफॉर्म पर जाने के लिए आपके पास dhan का डीमैट अकाउंट होना चाहिए। अगर नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, जाके अकाउंट ओपन करा सकते हो। फ्री अकाउंट ओपनिंग है, लाइफ टाइम फ्री एएमसी है, और अगर आपके घर में कोई लेडीज हैं तो उनके नेम पे आप अकाउंट ओपन कराते हो, fifty percent discount on brokerage मिलने वाला है आपको। इसके प्लेटफॉर्म पे जाने के लिए आपको सबसे पहले जाना है web dot dhan dot co पे। जैसे ही आप web dot dhan dot co open करोगे आपके पास एक ऐसा CHART ओपन हो जाएगा। ऐसा CHART ओपन के बाद अब आपको dhan के नीचे यहाँ पे एक सर्च का ऑप्शन मिल रहा होगा। सपोज मुझे रिलायंस इंडस्ट्रीज के स्टॉक का CHART ओपन करना है, मैं रिलायंस इंडस्ट्रीज के स्टॉक पे जाऊंगा, उसके चार्ट्स को क्लिक करूंगा तो मेरे पास रिलायंस इंडस्ट्रीज के स्टॉक का CHART ओपन हो जाएगा। मैं इधर से सिंगल व्यू कर दूंगा तो मेरे पास ये CHART ओपन हो गया। अब आप देखोगे आपके पास सभी ऑप्शन इस CHART में है। मुझे कोई इंडिकेटर लगाना है, इंडियन मार्केट तो आज साइडवेज है तो स्टॉक्स की बात कर लेते हैं। अब मुझे यहाँ पे एक इंडिकेटर लगाना है। सपोज हमारे चैनल का मोस्ट फेवरेट सेटअप है जो मुझे रिलायंस इंडस्ट्रीज के CHART पे लगाना है, जिसमें हम सुपर ट्रेंड को यूज करते हैं, हम मैकडी को यूज करते हैं और हम साथ ही साथ आपके वीवैप को यूज करते हैं। यही सेटअप मैं यहाँ पे लगा देता हूँ, फाइव मिनट्स का टाइम फ्रेम लगा देता हूँ। मेरा सेटअप सीधा चार्ट्स पे लग गया। मेरे इंडिकेटर्स जितने मैं लगाना चाहूँ उतने लगा सकता हूँ। इंडिकेटर की कोई सेटिंग चेंज करना चाहूँ वो कर सकता हूँ। जैसे यहाँ पे मैंने टेन टू कर दिया फैक्टर को, सेटिंग चेंज कर दी इंडिकेटर की। साथ ही साथ time frames five minute, fifteen minutes, thirty minutes और टाइम्स भी हैं इसमें, जैसे twenty five minutes, 75 मिनट्स, ये टाइम इंडियन मार्केट में बहुत बढ़िया से काम करते हैं। 25 मिनट्स का टाइम, 75 मिनट्स का टाइम, अगर आप चाहते हो इस पर एक डेडिकेटेड वीडियो कि कैसे ये टाइम फ्रेम्स पे स्विंग ट्रेड्स करने हैं तो मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा, मुझे बता देना। अब यहाँ पे मैंने सपोज 25 मिनट्स का टाइम फ्रेम लगा दिया, साथ में मुझे यहाँ पे कैंडल कैसी चाहिए, बार कैंडल्स चाहिए, हॉलो कैंडल्स चाहिए, मुझे लाइन CHART चाहिए। लाइन CHART नए ट्रेडर को पैटर्न आइडेंटिफाई करने में बहुत हेल्प करते हैं। मुझे स्टेप लाइन चाहिए, मुझे यहाँ पे रेंको बेस कैंडल्स चाहिए, सब कुछ यहीं पे मिल जाएगा। मैं नॉर्मल कैंडल्स पे शिफ्ट कर जाता हूँ। यहाँ से अगर मुझे अपना टेम्पलेट सेव करना है, जैसे ये तीन इंडिकेटर है, इसका टेम्पलेट सेव करना है, मैं सेव कर सकता हूँ। सिंबल, सिंबल मतलब मुझे रिलायंस इंडस्ट्रीज का CHART ही ओपन करना है जब भी मैं ये टेम्पलेट ओपन करूंगा, और मुझे टाइम फ्रेम भी 25 मिनट्स का ओपन करना है, तो मैं इन दोनों पर टिक करके टेम्पलेट का नेम दे दूंगा संचित फेवरेट, कोई भी आप नेम दे सकते हो, इसको सेव कर दोगे तो जब भी आप यहाँ से जाके इस पर क्लिक करोगे सीधा आपके पास ये CHART ओपन हो जाएगा। उसके साथ साथ यहाँ से मल्टीपल विंडोज, जैसे अब सपोज रिलायंस इंडस्ट्रीज के साथ साथ मुझे रिलायंस इंडस्ट्रीज का ऑप्शन चेन भी देखना है, मैं यहाँ पे अगर जाऊंगा, मुझे यहाँ पे रिलायंस इंडस्ट्रीज का ऑप्शन चेन सर्च करना है, तो मैं यहाँ से रिलायंस इंडस्ट्रीज का देख सकता हूँ मुझे कौन सा ऑप्शन देखना है। तो जैसे अब मुझे रिलायंस इंडस्ट्रीज के स्टॉक के साथ एक्सिस बैंक का CHART भी लगाना है, तो मैं एक साइड मैंने रिलायंस इंडस्ट्रीज का CHART लगा दिया, दूसरी साइड मैंने एक्सिस बैंक का CHART लगा दिया, दोनों CHART साइमल्टेनियसली मेरे स्क्रीन पे प्लेस हो गए। अब यहाँ से मुझे इस लेआउट को भी सेव करना है, मैं उसको भी सेव कर सकता हूँ। यहाँ से सेटिंग्स में जाके मुझे विक बंद करनी है, मुझे कुछ previous day close, high and low की लाइन मार्क करनी है, सब कुछ यहाँ से मैं कर सकता हूँ। साथ ही साथ सपोज अब ये मेरे पास सिंगल CHART है, मुझे यहाँ पे ट्रेंड लाइन ड्रॉ करनी है, मैं वो कर सकता हूँ। मुझे यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करनी है, मैं वो कर सकता हूँ। मुझे यहाँ पे पैरेलल चैनल ड्रॉ करना है, मैं वो चैनल भी ड्रॉ कर सकता हूँ। मुझे मतलब जो प्राइस एक्शन CHART पे फॉलो करना है सब कुछ सीधा CHART पे ही करने का ऑप्शन मिल जाएगा। साथ ही साथ अगर मुझे यहाँ पे इस CHART को फुल स्क्रीन में देखना है तो मैं फुल स्क्रीन पे करूंगा तो मेरे पास ये CHART फुल स्क्रीन में भी ओपन हो जाएगा। आप देखो प्रॉपर स्क्रीन में ये CHART ओपन होके आ गया है। इसके साथ साथ मुझे यहाँ पे ट्रेड मोड में ये CHART ओपन करना है तो ट्रेड मोड में मेरे पास बिड और आस्क भी ओपन हो जाएंगे, सब कुछ डायरेक्टली चार्ट्स पे ही। ऐसे ही जैसे मुझे यहाँ पे अब निफ्टी ओपन करना है, मैं चाहता हूँ मैं निफ्टी 50 को देखूं, मैं निफ्टी 50 सर्च करूंगा तो मेरे पास यहाँ पे निफ्टी 50 का CHART खुल जाएगा। मैं यहाँ पे राइट क्लिक करूंगा, copy price, trade, move chart, सब ऑप्शंस यहाँ पे मेरे पास आ जाएंगे। ड्राइंग्स रिमूव करनी, इंडिकेटर रिमूव करना है, सब ऑप्शंस आपको यहीं पे मिल जाएंगे। अब आपको CHART पे लेके चल के सीधा सपोज अब मैंने एक्सिस बैंक का CHART ओपन किया, इस CHART पे आपको मैं पांच ऐसे स्पॉट्स बताता हूँ जहां से आप बाय और सेल का ऑर्डर डायरेक्टली CHART से प्लेस कर पाओगे। पांच स्पॉट्स देखने को मिलेंगे। नंबर वन स्पॉट, आप यहाँ पे देखोगे सबसे ऊपर आपको बाय और सेल का बटन मिलेगा, इसको क्लिक करके भी आप बाय और सेल कर सकते हो। ऐसे करोगे आपका विंडो ओपन हो जाएगी, आप इन्वेस्टिंग में, TRADING में जैसे करना चाहते हो कर सकते हो। नंबर सेकंड स्पॉट, आपको स्क्रिप्ट के नीचे भी बाय और सेल का ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ से भी बाय और सेल कर सकते हो। नंबर थर्ड स्पॉट, आपको CHART पे जब आप प्राइस मूवमेंट पे जाओगे वहां पे भी प्लस का बटन मिलेगा। जैसे मुझे सपोज एक्सिस बैंक में ऑर्डर इस पॉइंट से ऊपर प्लेस करना है, मैं यहाँ से भी प्लेस कर सकता हूँ बाय, ऐसा ऑर्डर यहाँ से भी प्लेस हो जाएगा। नंबर फोर स्पॉट, यहाँ से अप डाउन एरोस को आप चूज करोगे, वहां से market limit, stop, stop limit. और फिफ्थ जो ऑप्शन है ऑर्डर प्लेस करने का, वो आपको एक हिडन जगह पे है, बाद में फ्यूचर फीचर में दिखाऊंगा। अब let's go to a very interesting feature of Dhan, वो है स्कैल्पिंग मोड। आप देख रहे होगे CHART पे सबसे ऊपर आपके पास स्कैल्पर ऑप्शन आ रहा होगा। जैसे ही आप इस स्कैल्पर ऑप्शन को ओपन करोगे, जैसे ये एक्सिस बैंक है, ऐसे ही सपोज मुझे निफ्टी का भी कोई स्ट्राइक प्राइस खोलना है, निफ्टी 22,700 कॉल में ट्रेड करना है सपोज, मैं उसको ओपन करूंगा, वहां पे भी ऐसी स्कैल्पिंग विंडो आ जाएगी। मैं इसको रिफ्रेश करूंगा तो मेरे पास निफ्टी के CHART की स्कैल्पिंग विंडो आ जाएगी। मुझे डबल विंडो में काम करना है, जैसे मुझे यहाँ पे एक जगह निफ्टी का CHART लगाना है और दूसरी जगह मुझे निफ्टी का ये CHART लगाना है, मैं वो भी लगा सकता हूँ। मुझे तीन चार्ट्स लगाने हैं यहाँ पे, मैं तीन चार्ट्स भी लगा सकता हूँ। जैसे निफ्टी 22,700 का कॉल लगा लिया, 22,800 का पुट लगा लिया, मैं ऐसे भी लगा सकता हूँ। और मुझे अब जैसे कॉल से पुट पे शिफ्ट होना है, मैं कॉल की जगह पुट के ऊपर क्लिक करूंगा, रिफ्रेश करूंगा, मेरा CHART रिफ्रेश हो जाएगा। इतना सिंपल। अब आपको मैं, क्योंकि निफ्टी में तो मोमेंटम आज जो है वो बहुत स्लो एंड स्टेडी मोमेंटम है, तो हम यहाँ पे निफ्टी की बजाय हम यहाँ पे एक्सिस बैंक पे आपको एक स्कैल्पिंग का ऑर्डर कैसे फटाफट प्लेस करना है, बैंक हो निफ्टी हो कहीं भी प्लेस करना है, तरीका सेम ही रहेगा। आप स्कैल्पिंग की विंडो पे जाओगे तो आपके पास एक फ्लोटिंग विंडो आ जाएगी, इसको रिफ्रेश करोगे तो आपके पास सीधा आएगा। सपोज मुझे अब यहाँ पे एक्सिस बैंक पे एक बाय का ऑर्डर प्लेस करना है, मैं यहाँ पे जा रहा हूँ, बाय का बटन दबाया, मेरा ऑर्डर लग गया। आप देखोगे नीचे ऑर्डर बुक में ऑर्डर चलना शो हो गया, मेरा ऑर्डर यहाँ पे CHART पे भी अपडेट हो गया, यहाँ पे सारी चीजें आने लग पड़ी। अब यहीं पे स्कैल्पर के साथ में आपके पास एग्जिट ऑल पोजीशंस का बटन है, एक क्लिक दबाऊंगा, यहाँ पे पोजीशन सेलेक्ट करूंगा और सभी पोजीशंस एग्जिट हो जाएगी इन अ सिंगल क्लिक। इतना फास्ट वे से आप एंटर एग्जिट कर सकते हो यहाँ। और उसके साथ साथ मेरे पास यहाँ पे CHART पे भी ऑप्शन है पोजीशंस को क्लोज करने का, मैं ऐसे क्रॉस करके भी पोजीशंस क्लोज कर सकता हूँ क्विकली एंड स्टेडीली। अब नेक्स्ट यहाँ पे बहुत ही अमेजिंग फीचर है जो ऑप्शन ट्रेडर्स की बहुत ज़्यादा मदद करने वाला है, वो है option chain directly on chart. Suppose मैं निफ्टी के CHART पे हूँ और मैंने फाइव मिनट्स का निफ्टी का टाइम फ्रेम लगाया हुआ है, पूरा का पूरा निफ्टी साइडवेज है, आप देख सकते हो आज के दिन पे एक पूरा ही चैनल में ट्रैप था और फ्राइडेज अक्सर ऐसा ही होते हैं। चैनल से भी ज़्यादा अगर आप कहोगे तो चैनल में कम, ये एक असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न में ज़्यादा ट्रैप्ड है और लग रहा है कि निफ्टी एक नेक्स्ट हाईएस्ट की तरफ जाने वाला है। तो अब मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, राइट क्लिक करके सीधा ऑप्शन चेन आप ओपन कर सकते हो और ऑप्शन चेन में आपको जॉन से भी प्रीमियम को बाय या सेल करना है, यहाँ से एक सिंगल क्लिक से बाय सेल कर सकते हो, उस प्रीमियम का CHART भी ओपन कर सकते हो व्यू CHART पे जाके, और यहाँ से ओआई भी देख सकते हो, चेंज इन ओआई क्या हो रहा है, ओआई डाटा कैसे फ्लक्चुएट कर रहा है, कहाँ पे कॉल राइटर्स बैठे, कहाँ पे पुट राइटर्स बैठे। जैसे यहाँ पे मुझे देख के पता चल जाए 294% पुट राइटिंग है 22,950 पे, और ऊपर की तरफ मुझे देखने पता चल जाए 23,050 पे ऑलमोस्ट 12.39 लाख, मतलब 251% की कॉल राइटिंग हुई हुई है। तो मार्केट 22,950 से 23,050 के बीच में ट्रैप रहेगा आज के दिन। ये सब भी मुझे यहाँ से पता चल जाएगा। मुझे यहाँ से एक्सपायरी डेट चेंज करनी होगी अपने ऑप्शंस की, मैं वो भी कर सकता हूँ, सब कुछ CHART से ही सीधा। अब यहाँ पे मैं आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फीचर दिखाता हूँ जिसके साथ आप एक बास्केट बना के इकट्ठा ऑर्डर मल्टीपल इंडिसेस, जैसे सपोज मुझे मल्टीपल स्ट्राइक प्राइसेस में इकट्ठा ऑर्डर प्लेस करना है, मुझे कॉल ऑप्शन सेल के साथ हेज करने के लिए कॉल ऑप्शन बाय करना है, या सपोज मुझे आज एक्सिस बैंक के साथ एचडीएफसी बैंक को भी बाय करना है। मैं एक बास्केट बनाता हूँ आपको सिंप्लीफाइड वे में दिखाने के लिए। जैसे मैंने यहाँ पे एक बास्केट का नेम रख दिया संचित फॉर वीडियो। ये एक बास्केट बना रहा हूँ मैं आपके लिए, आपको सिखाने के लिए। यहाँ पे मुझे स्क्रिप्ट ऐड करनी है, मुझे एचडीएफसी बैंक ऐड करना है, मैं एचडीएफसी बैंक को ऐड कर देता हूँ। मुझे एक्सिस बैंक ऐड करना है, मैं एक्सिस बैंक को ऐड कर देता हूँ। बाय और सेल कौन सी पोजीशन करनी वो भी यहाँ से एडजस्ट हो जाएगा। TRADING के लिए करना है, इन्वेस्टिंग के लिए वो भी हो जाएगा। लिमिट ऑर्डर डालना है, मार्केट ऑर्डर डालना है, सब कुछ यहाँ से हो जाएगा। ऐड टू बास्केट करके बास्केट बना सकते हो और इकट्ठा एग्जीक्यूट ऑर्डर का बटन दबा के ऑर्डर इकट्ठा एग्जीक्यूट भी कर सकते हो। सिंगल क्लिक पे आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा और सिंगल क्लिक पे आपका ऑर्डर एग्जिट हो जाएगा। आप देखो यहाँ पे sure you want to execute the order आया, ओके दबाओगे आपका ऑर्डर यहाँ पे इमीडिएटली एग्जिट हो जाएगा। और यहीं से आप एग्जिट दबाओगे, एग्जिट पोजीशन करके नीचे ओके दबाओगे, पोजीशन एग्जिट भी हो जाएगी। इतना क्विक एंट्री और एग्जिट आपको देखने को मिलेगा dhan में। अब यहाँ पे मैं आपको dhan के प्लेटफॉर्म के एक और बहुत इंटरेस्टिंग फीचर के बारे में बताता हूँ। आपको यहाँ पे ऊपर इस विंडो में एक बटन दिख रहा होगा इंडिसेस डिटेल्स, आप इस पर क्लिक करोगे आपको सपोज निफ्टी 50 के अंडरलाइन स्टॉक्स देखने हैं कि निफ्टी 50 में हैवी वेटेज से लेके कम वेटेज वाले कौन कौन से स्टॉक्स हैं, आपको सारे दिखेंगे। Reliance Industries, Infosys, L and T, J S W Steel, Asian Paints. आपको इनको सॉर्ट करना है बाय वॉल्यूम कि किसमें सबसे हैवी वॉल्यूम है, बाय चेंज किसमें सबसे हैवी चेंज है, किसमें परसेंटेज में हैवी चेंज है, किसमें प्राइस में हैवी चेंज है, और शेयर प्राइस के हिसाब से सब आप टॉगल कर सकते हो with the click of button. आपको देखना है एफ एंड ओ में कौन से स्टॉक्स आते हैं वो दिख जाएगा, बैंक निफ्टी में कौन से स्टॉक्स आते हैं वो दिख जाएगा, फिन निफ्टी में कौन से हैं वो दिख जाएगा, मिड कैप में कौन से हैं वो दिख जाएगा। और साथ ही साथ सपोज मुझे यहाँ पे इंडियन होटल्स कंपनी का CHART देखना है, मैं यहाँ पे बटन दबाऊंगा तो ये CHART पॉप आउट होके मेरे स्क्रीन पे ओपन हो जाएगा और ये CHART पे मैं फिर से वैसे ही ट्रेड कर सकता हूँ। तो सब कुछ प्लेटफॉर्म के बीच में ही इंटीग्रेटेड है, इस प्लेटफॉर्म से हटके दूसरी जगह पे जाने की नीड नहीं पड़ेगी आप। अब यहाँ पे आप ये बटन क्लिक करके अपने CHART को एक नए CHART में पॉप आउट भी कर सकते हो। वहां पे आपका CHART पॉप आउट होने के बाद वहां पे कोई नया लेआउट भी बना सकते हो उस CHART का। वहां पे मुझे मल्टीपल टैब्स ओपन करनी है, मैं चार टैब्स में चार डिफरेंट कंपनीज लगा सकता हूँ। जैसे सपोज मुझे यहाँ पे H D F C bank चाहिए, मुझे यहाँ पे I H चाहिए, मुझे यहाँ पे रिलायंस इंडस्ट्रीज चाहिए या रिलायंस पावर लगा दिया मैंने, मुझे यहाँ पे इसके साथ आईटीसी चाहिए, मैं सब एक विंडो में इकट्ठे भी देख सकता हूँ। आपने सपोज एक स्क्रीनर बनाया जिसमें आपके पांच स्टॉक्स आ गए, आप उसको इस पे लगाओ, पांच स्टॉक्स को लगा के सुबह जिस स्टॉक में आपका सेटअप एक्टिवेट होता दिखे उसमें ट्रेड कर लो। इतना सिंपल dhan ने आपके लिए बना दिया ट्रेड करना, चाहे वो एफ एंड ओ TRADING हो, चाहे वो स्टॉक्स में TRADING हो, चाहे वो करेंसी TRADING हो, चाहे वो कमोडिटी TRADING हो। और साथ ही साथ जब आप लेआउट भी सिलेक्ट करते हो ना, आपके पास eight charts in a single screen लगाने का ऑप्शन मिलेगा। आप यहाँ पे देखो, मैंने एक लेआउट बनाया हुआ था बैंक्स का, इंडिसेस का, डिफरेंट डिफरेंट लेआउट्स बनाए हुए हैं, तो मैं यहाँ पे कितने चार्ट्स इकट्ठे एक ही स्क्रीन पे देख सकता हूँ। अब हमें बहुत बार जब हम निफ्टी को ट्रेड करते हैं कंपोनेंट्स देखने पड़ते हैं, एट कंपोनेंट्स एक ही स्क्रीन में मेरे लगे होते हैं जिनको मैं देख के ट्रैक करता रहता हूँ कि जो निफ्टी का ब्रेकआउट आया है वो वैलिड है या फेक है, सब कुछ यहाँ पे पता चल जाएगा। अब बात करते हैं इसमें इंपॉर्टेंट फीचर्स की। जैसे अब मुझे यहाँ पे इंडिकेटर्स की बजाय प्राइस एक्शन बेस्ड TRADING करनी है, मुझे यहाँ पे लेवल्स मार्क करने हैं, तो मैं साइड पे देखूंगा मेरे पास सब टूल्स आए हैं, ब्रश, हाईलाइटर, रेक्टेंगल। मैं यहाँ से कोई लेवल मार्क करना चाहता हूँ, लेवल मार्क हो जाएगा। मुझे यहाँ से ट्रेंड लाइन बनानी है, मेरी ट्रेंड लाइन बन जाएगी। मतलब मुझे कुछ भी करना है, कोई भी ऐसी चीज जो मैं करना चाहूँ वो सीधा dhan के CHART पे करने का ऑप्शन मिलेगा। सब कुछ डिलीट करना है डिलीट हो जाएगा, हाइड करना है हाइड हो जाएगा, अंडू करना है कुछ चीजें गलती से डिलीट होगी अंडू कर दूं, रीडू करना है रीडू हो जाएगा ऊपर क्लिक ऑफ अ बटन पे, सब कुछ डायरेक्टली चार्ट्स पे। तो ये था भाई साहब dhan के फीचर्स जो मैं आपको बताना चाहता था, ताकि आपकी TRADING जर्नी dhan के साथ ट्रेड करके और ज्यादा इजी बन जाए और आप एक ऐसे प्लेटफॉर्म के साथ ट्रेड करो जो मेड फॉर ट्रेडर्स है। बाकी इस वीडियो को लेके आपका कोई फीडबैक है तो कमेंट सेक्शन में बताते हुए जाना, और अब नेक्स्ट वीडियो कौन सी चाहते हो वो जरूर बताते हुए जाना, क्योंकि उससे आपको और मुझे दोनों को मदद मिलेगी। Thank you so much for watching the video, bye everyone, take care, और Like करना मत भूलना।